Question number 11 को solve करेंगे इस वीडियो में हम और इस वीडियो में हमें जो कि क्रास 9 की किताब से है Chapter Probability Exercise 15.1 Question number 12 में है कि 11 bags of wheat floor each marked 5 kg actually contained the falling weight of floor ठीक है 11 bag है जिसमें 8 भरा हुआ है और हर एक पर marking लगाई गई है 5 kg की जिसके अंदर actually में वो marking तो 5 kg की है मगर उसके अंदर actual में कितना है वो इस तरीके से लिखा गया है यानि किसी में 4.97 kg है 5.05 भी है इस तरीके से सब कुछ दिखाया गया है तो हमें probability पता करनी है that any of these bags chosen at random contains more than 5 kg of floor तो ऐसे हम अगर देखें यहाँ पर तो ऐसे कितने bags है जिनकी जो जिनका weight जो है वो 5 kg से ज्यादा है तो कितने है यह जो है ज्यादा है एक दो तीन यह नहीं लेंगे क्योंकि हमें इससे ज्यादा बताना है चार पांच छे साथ तो ऐसे कितने है ऐसे bags जो 5 kg से ज्यादा contain कर रहे हैं weight floor को वो कितने है 1,2,3,4,5,6,7 तो ऐसे 7 bags है तो यहाँ पर हमें probability पता करनी है कि bags contain more than 5 kg तो number of bags contain greater than 5 kg divided by total number of bags तो हमने देखा कि 7 bags ऐसे थे जो 5 kg से ज्यादा contain कर रहे है weight floor को out of 11 bags तो यह probability हो गए इसकी यहीं हमें बताना था इस वीडियो में तो आए hardware आर एक समि का झालός नचा टेक है है